तो यहां पर आज हम पढ़ने वाले हैं HR CT scanning होती है जो उसमें नॉर्मल स्कोर क्या रहेगा तो यह कोविट पेसेंट अभी रिसेंट में कोविट वालों की तो हो ही रही है साथी साथ अधर लंग्स रिलेटिट प्रॉब्लम के लिए भी करवाई जाती है तो यहां पर हम पढ़ेंगे की हर सीटी स्केनिंग है क्या क्या नॉर्मल स्कोर रिंग रिंग activate वैल्ल्यॉ उर्भावब्लम मैं कितनी शीजिज हम सब्सक्राइब कर देना वो और यहां पर मैंदे विशलिट आपनेगा इंग्डियस विश्यगून HR CT scanning में भी रिसेंट में बहुत जादा करवाई जा रही है एवन जो भी hospital वोग फी नम्बर लगे जो भी lab जहाँ पर CT scanning मसीन है वहाँ पर फी नमबर लगाए जा रहा है कि अलकत है तो आया है कि यह सभी कोलियों के लिए करवाई जा रही हो एक only in पेसेंट के लिए करवाई जाती है जिनका या तो आइटी पीसी आर पॉजिटिव आया है तो आपको यदि आप जानना चाहते हैं कि लंग्स में कितने परसेंट तक आपके लंग्स डेमेज हो चुके हैं तो उसको चेक करने के लिए क्या करवाई जाता है है एक टरीके से क्या है सीटी स्कैनिंग जैसे सी प्रोसेस से सीटी स्कैनिंग मसीन के द्वारा ही होता है कंप्यूटराइज टॉमोग्राफी जो मसीन कहलाती है बट इसमें क्या होता है हाइज जैसे जो स्लाइड वाइस होती है उसके अकॉर्डिंग यहां पर आपके लिए इमेज दी जाती है है श्रे में क्या होता है यह यह एदि बगा जाएगी है एकसरे से किस तरीके से डिफरेंट है एक स्रेमें क्या होगा उनली सिंगल फॉलाइड दे जाएगी बट इसमें हैं थोड़ा साई डिफ्रेंट थोड़ा नहीं तो बहुत ज्यादा डिफ्रेंच भी हम कह सकते हैं बट यहां पर जिनका भी आइटी-पी-सी-र होता है वह सीटी स्केन करवा ही सकते हैं आपको भले माइल्ड सिम्टम होए सभी को जरूरी नहीं है कि हर सीटी स्कैनिंग करवाई जाए तो कितनी आपके लंग्स में इंफेक्शन हो चुका है कितनी परसेंट तक नॉर्मल स्कोर क्या रहेगा और जो मैग्जिव में स्कोरिंग मतलब आपके लंग्स सबसे ज़्यान किस हद तक देमेज हो चुके हैं तो सभी चीज यहां पर हम पड़ेंगे तो इसमें जो आपके लिए रिपोर्ट आएगी किसमें आएगी स्लाइस फॉर्म में रहेगी रिपोर्ट आपको देखने को मिलेगी तो इसमें क्या होगा कि जो लंग्स उनका पूरा डीपली तरीके से लंग लंग्स में कितना इंफेक्शन हैं उसको चेक करने के लिए एचार सीटी स्केनिंग करवाई जाती है अभी एट प्रिजेंट में कोविड नाइटीन के पेसेंट में बहुत जादा करवाई जा रही है इसकी रीडिंग कैसे की जाएगी कैसे पता चलेगा कि लंग्स कितने इंफेक्टेड हैं तो यहां पर हम भाई चीजें पढ़ेंगे तो एचार सीटी है क्या हाई रजिलीशन कंप्यूटेट टॉमोग्राफी टेस्ट अनदर वे ओफ डिटर्माइनिंग अप्रिजेंस ऑफ द वाइरल इंफेक्शन इन बाडी तर्दी हमारी बाडी में कोई व प्रिजेंस ऑफ ग्लास-like ग्राउंड ओपैक्ट ओपेसिटी इन दे लंग्स केविटी तो इसमें लंग्स की ओपैक ओपेसिटी है ठिकनेस क्या आई है लंग्स की जो व्लड बैसेर्स हैं उसमें उस सभी चीजें देखने को मिल जाएंगी तो यह क्या एक क्रूसियल मारक से भी कनफर्म हो सकता है चलिए यहां पर हम देखते हैं कि HRCT इसी आपकी कितनी आती है तो आप कितने हद तक infected हो गए हैं तो यहां पर हम बात करेंगे लंग्स की तो टोटल दो लंग्स होते हैं हमारे बॉड़ी में राइट और लेफ्ट लंग तो दौनों लंग के लोब म मिलाकर बात की जाए तो टोटल पांच लोव होते हैं राइट लंग में तीन लोब होते हैं थी लोब सो मिडुर्टिल परे नहीं है कि only एक ही लंग्स यदि आपके एक लंग्स का एक पार्ट ज्यादा अफेक्टेट है तो भी स्कोरिंग आपके लिए काउंट की जाएगी कि लेफ्ट का कम है राइट का ज्यादा है तो यहां पर दौनों की की स्कोरिंग मिला के आपको बताई जाएगी तो यदि पेशेंट का स्कोर कितना आता है लेस देन इंट आता है तो क्या है पेशेंट को माईल मतलब की थोडि प्रॉबलम है लंग्स माईल इंफेक्शन है हमें नहीं कह सकते की इंफेक्शन नहीं है थोड़ा बहुत है यदि 9 to 15 आता है डाट मौडरेत इंफेक्शन है पेसेंट को यदि 10 भी आता है तब भी मॉडरेट कहा जाएगा नौ के बाद से लेके 15 तक की जो रहेगी वो क्या रहेगी पेसेंट को कितना है मॉडरेट इंफेक्शन है यदि मोर्देन 15 15 से जादा आता है तो सीवियर है जो मैग्जिम स्कोरिंग होती है है HRCT की ही स्कैनिंग की वैल्यू होती है मैग्जिम 25 कितनी होती है 25 यहां पर हम एक इमेज और हैं पर दी हुई जिससे आपको इजिली समझ में आएगा कि चेक कैसे किया जाएगा यहां पर टोटल कितने हो गए मैग्जिम स्कोरिंग इसकी 25 ही क्यों रखी जाती है क्योंकि लंग्स के कितने लोब हो गए टोटल फैफड़ों के पांच लोब पर लोब पांच स्कोरिंग रखती जाया दी तो कितना हो गए तो यहां पर लोब के हिसाब से रखी जाती है तो 25 है जो हाइस स्कोरिंग हो गई बट एसा नहीं है कि राइट लंग का सुपीरियर लोब भी पूरा इंफेक्टेड हो जाए तो आपकी 25 इसकोरिंग आ जाए सभी लोब की मिलाके भी आ सकती है किसी सिंगल लोब की भी आ सक में एकलिम श्कोरिंग कितनी होति है 25 है अदि-क इसपेसेंट के लिए कहा गया है यह सको तूछ Guardолод वो कितनी है 13 है that means patient moderate condition में है और यदि कहा जाता है कि आपका जो HRCT value है वो कितनी आई है 20 है मतलब की patient severe condition में है severe condition का मतलब है कि patient को यह तो ventilator की ज़रुवत पड़ सकती है और उसके lungs है जो बहुत जादा damage हो चुके है अब हम बात करेंगे कि scoring किस तौर पर है जो किस तरीके से तय की जाती है तो यहां पर यह लंग्स है जो right lungs के three lobe left lung के two lobe right तो यहां पर जो infection तय किया जाता है कि यदि एक lung का कितना 5% area right lung का यदि superior lobe कितना हुआ है 5% infect हुआ है यहां पर यह देखिया तो यदि हां पर कहा जाता है कि right lung का superior lobe कितना हुआ है 5% infect हुआ है तो उसको score कितना दिया जाएगा एक one score दिया जाएगा यदि कहा जाता है कि middle lobe का आपका जो middle lobe है right lung का ही उसमें आपको कितना percent affected हो गया 20% यदि आप से कहा गया कि 20% आपका right lung का जो middle lobe है medium जो middle lobe है वह कितना हो गया 20% हो गया तब आपको दो score दिये जाएगे तो 5% right lung का infect हो गया तो एक score दे दिया यदि 20% हो गया कितना दे दिया दो दे दिया तो total कितने हो गया 3 तो यहांपर जो scoring दी जाती है 55 5 percent infected है तो 1 दिया जाएगा पांच से पच Northern गाजी 20 गहीं रखा जाता है आपर तब भी 2 score दिया जाएगा 25 z 50% infect होते हैं तो 3 दिया जाएगा पचाश से 75 परसंट होते हैं तो 4 score दिया जाएगा और more than 75 होता है तो 5 score दिया जाएगा तो टोटल में लाके यहां पर कहा गया है कि more than 15 जाएट मींस आपके lungs क्या है बहुत ही जादा severe condition में infected हो चुके हैं तो यहां पर बात की जाएगा इसकी counting कैसे की जाएगी कि आपको इतना score ही दिया जाना है यदि हम माल लेते हैं कि लेफ्ट लंका जो सुपीरियर लोब है वह कितना हो गया 25 से 50 परसेंट 50 परसेंट तक 50 परसेंट तक क्या हो गया इफेक्टेड हो गया तब 3-scoring दे दि गई inferior लोब है जो अफेक्ट हो गया यदि 70% हो गया तो चार स्कोरिंग दे दी गई तो टोटल यदि आपने इस तरीके से scoring count करी पर लोब आपने count किया जाता है जो एचार सीटी वैल्यू में तो टोटल जो 25 maximum है कितनी है 25 scoring है maximum है यदि आपकी जो scoring 4 से कम आती है जो HR CT की जो value है normal scoring है कितनी आती है 4 से कम आती है यहाँ पर देखिए patient की scoring less than 4 आती है 4 to 8 आती है तो moderate mild level पर है जो patient की lungs rate fraction है less than 4 आती है 4 से कम आती है मतलब की patient की lungs क्या है normal है अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं बट यदि आपकी जो यहाँ पर HR CT value तो यह हो गई कि maximum 25 है फर scoring क्यों कैसे दी जाती है तो यदि जिन भी लोगों को यह doubt हो कि मेरी HR CT जो value है वो बहुत कम आई है तो उनको लगे कि ऐसा तो नहीं मेरे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में तो इसमें आपको हाइपर होने की कोई भी बात नहीं है जितनी ज़्यादा आपकी HR CT value आएगी उतना ही ज्यादा आपकी lungs क्या है damage infected हो रहे हैं जितनी कम आएगी उतने ज्यादा आपकी lungs क्या हैं सही तरीके से काम कर रहे हैं दी less than eight आती है आठ से चार से आठ के बीच में आती चार से साथ के बीच में आती है मतलब आपको थोड़ा वहुत infection है less than four आती है मतलब आपको कुछ भी नहीं है आपकी lungs normally work कर रहे हैं 9 से 15 तक आती है scoring तो moderate थोड़े से थोड़ा ज्यादा 15 से ज्यादा आता है तो severe और highest scoring maximum scoring रखी गई है infected criteria को लेके वो scoring रखी गई है तो उसमें यदि आपके lungs 5% damage होते हैं तो आपको एक score दिया जाएगा 5-25% होते हैं तो 2 दिया जाएगा 25-50% infected होते हैं तो 3 दिया जाएगा 50-75 infected होते हैं तो 4 जड़ी 75% से ज्यादा infected हो जाते हैं तो 5 score है जो दिया जाएगा तो इस तरीकिंसे मिला के क्या किया जाता है 20 में कितना कोविडि का इंफेक्षण हुआ है उसको चेक किया जाता है इन कोविट के लिए को इसलिए भी ही इधर प्रॉबलम भी हो रही है कुई किसी को सिप्स्वा कि Papacock वह-प्रोब्लम में तो इस पर्सेंट इंफेक्शन उसके लिए चार्टी चेक किया जाता है और एट प्रिजेंट की बात की जाए तो अलग-अलग होस्पिटल में होस्पिटल में होस्पिटल होगा वहाँ पर दो पास्ट रोपय एक्स्ट्रा ही आपसे लिए जाएंगे जरूरी नहीं कि अलोबर सभी लिए करवाई जाएं डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके की सिम्टम्स हो रहे हैं यदि आप चाहते हैं कि आप आप पीसीए टेस्ट आपका निगेटे हुआ है बड़ फिर भी आपको सिम्टम हैं तो आप कंफ्रोमेसन के लिए कि आपकी लंग कितने डेमेज हैं जो ए तो राइट में त्री लेफ्ट में तो राइट लंग में कितने लोब है तीन लोब लेफ्ट लंग में टोटल दो लोब तो पांच लोब यहां पर हो गए यहां पर पर लोब को कितना नंबर दिया जाता है फाइव नंबर पर लोब के लिए यहां पर दिया जाता है यहां पर यह गलत टाइपिंग हो गई है फाइब नंबर हैं जो क्या किये जाते हैं इच लोब के लिए यहां पर दिये जाते हैं तो इस तरीके से पचम 25 फाइब कितना हो गया 25 हो गया कि यदि एक लोब में 5% infection है तब score एक दिया जाएगा यदि किसी पेसेंट को 16 बटे 25 इसकोर दिया जाता है तो इसका मतलब है कि उसे total scoring कितनी आई है 16 25 जो maximum है तो उसमें से 16 scoring आई है यदि 16 scoring आई है तो कितने percent lungs आपकी damage है यहां पर आप देख सकते हैं more than 15 आता है that means आपके lungs क्या है severely है जो infection severe category में आ जाएगे यदि less than 15 में आएंगे तब आप moderate में जा सकते हैं but more than 15 जाएंगे तो severe में तो यहां पर next यहां पर if the spo2 is more than 94 to 96 that means your lungs is fine तो यहां पर सबसे जादा जो अभी covid में कहा जा रहा है कि किन percent को जरूरत है hospital में admit होने की किन को घर से ही treatment दिया जा सकता है तो basically जो normal spo2 level होता है हमारा कितना होता है more than 95 95 से जादा होता है in case यदि आपका जो spo2 level 94 से कमाता है यदि normal 95 है in case आपका 94 to 96 सकी range में तब भी क्या है आपके lungs ठीक है यदि less than 94 जाता है that means आपके लिए कुछ problems है तो आपको तुरधी immediately check करवाना होगा और यदि आपका spo2 level 93 से कम जाता है तो आपको तुरंथ hospital जाके admit होना होगा but ऐसा नहीं है कि all over सभी patient को hospital जाके ही admit होना पड़े वहीं जाके वो ठीक हो तो यहां पर आपके लिए क्या करना है जिन भी लोगों ने अभी तक IT-PCR करवाया है उसके बाद भी आपको satisfaction नहीं होता है और आपको doubt है कि आप HRCT की value को कैसे पढ़ सकते हैं तो इस simple सा तरीका है कि आपको जो report दी जाती है वन आपकी HRCT value आपका जो test करवाया गया है तो उस test के बाद आदि आप खुस्से चाहते हैं कि report पढ़ना चाहते हैं नहीं बन रही है तो आप इस video को जरूर देखें और समझने की कोसिस करें तो यहां पर जो COVID-19 के पेसेंट हैं उनमें lungs के लिए क्या देखा जाता है कि आपके lungs में जो blood vessels उसमें कितनी thickness आ गई है कितनी ground glass opacity आ गई है और फिर ग्राउंड glass appearance देखने को मिल रहा है और कितनी crazy paving आ गई है तो इस सभी चीज हैं यहां पर देखी जाती है इस तरीके से crazy paving का मतलब है कि जो blood vessels हैं आपके lungs में यहां पर क्या हो गया थिकनिंग हो गई है थिकनियस आ गई है इन blood vessels में इसके कारण यहां पर जो आपको दो image देख रही है दौनों चार सीटी scanning की ही image है तो इहां पर इस image में आप देख सकते हैं इस तरीके से यहां पर arrow भी लगा हुआ है क्या crazy paving देखने को मिल रही है और बांकी जो दो image देखने को मिल रही है यह क्या है ground glass appearance and opacity तो यह दोनों चीजें तीनों चीजें हैं जो जनरली जिन भी लोगों को लंग्स में infection रहेगा लंग्स में प्रॉब्लम होगी उनीं को देखने को मिलती है तो आई होप आपके लिए वीडियो है जो पसंद आया हो और अब तक जिन भी लोगों ने है HRCT scanning के बाद आपको scoring में या numbering में doubt हो रहा होगा किस तरीके से आप HRCT value को find out कर सकते हैं किस तरीके से calculate कर सकते हैं वो चीजें आपकी clear हो गई हो तब भी कोई doubt हो तो आप लोग comment box में comment जरूर करें so guys thank you for watching us bye bye